हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
रैली निकालकर दिया यातायात जागरूकता का संदेश। वर्ष 2020 तक सड़क दुर्घटना में 50 प्रतिशत कमी लाने का संदेश देते हुए स्कूली छात्र छात्राओं ने मंगलवार को सड़क सुरक्षा जन जागृति रैली वॉकथानÓ निकाली। रैली में आमजन और अन्य सभी स्वयंसेवी संस्थाओं के कार्यकर्ताओं और स्कूली बच्चे तख्तियां, बैनर, पोस्टर लेकर चल रहे थे और आमजन से आह्वान कर रहे थे कि ट्रैफिक नियमों के पालन से बढ़ती सड़क दुर्घटनाओं को कम करके खुद की और किसी अन्य की जिंदगी को बचा सकते हैं। अतिरिक्त पुलिस उपायुक्त निर्मला विश्नोई ने बताया कि संयुक्त राष्ट्र संघ ने 2020 तक बढ़ती हुई सड़क दुर्घटनाओं में होने वाले मौतों में 50 प्रतिशत तक कमी लाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्ष्य दिवस पर मंगलवार को एक सड़क सुरक्षा जन जागृति रैली का आयोजन किया गया। इस ट्रैफिक सुरक्षा और जागरूकता रैली में Rajasthan police, home guard rotary club जोधपुर, JCI जोधपुर, Lal Bandhu Jeevan Rakshak Sansthan, Nirvan NGO, auto rickshaw union, city bus association, NCC cadets, school college के विद्यार्थी, यातायात नुक्कड़ नाटककर्ता टीम और स्वयंसेवी संस्थाओं के सदस्यों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया और आमजन को सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाने के लिए यातायात नियमों की पालन करने की अपील की। पुलिस उपायुक्त मुख्यालय और यातायात गगनदीप सिंगला, अतिरिक्त पुलिस उपायुक्त निर्मला विश्नोई और neuro surgeon doctor Nagendra Sharma ने उम्मेद राजकीय स्टेडियम से हरी झंडी दिखाकर रैली को रवाना किया। हाथों में बैनर और तख्तियां लेकर स्कूल और कॉलेज की छात्र छात्राएं आम जन को सड़क दुर्घटना में होने वाली क्षति के प्रति आगाह करते रहे। उन्होंने तेज स्वर में बगैर हेलमेट दोपहिया वाहन पर सवार न होने, बगैर सीट बेल्ट कार न चलाने और तेज रफ्तार और लापरवाही से वाहन न चलाने का आग्रह किया। साथ ही इनसे होने वाले नुकसान से आगाह कराया। उम्मेद राजकीय स्टेडियम से हाईकोर्ट रोड, नई सड़क चौराहा, जेल तिराहा, खास बाग होकर यह रैली पुलिस लाइन मैदान में पहुंची, जहां हेड कांस्टेबल हनुमान सिंह ने विद्यार्थियों को यातायात नियमों के शत प्रतिशत पालना करके वर्ष 2020 तक देश में सड़क हादसों में 50 प्रतिशत कमी लाने की शपथ दिलाई। विद्यार्थियों ने भी पुलिस अधिकारी और जवानों को सभी नियमों की पालन करने का विश्वास दिलाया। जोधपुर से JAGRUK TV की रिपोर्ट।